चीन ने बीबीसी वर्ल्ड सर्विस टेलीविजन को चीन के भीतर प्रसारण को रोक दिया है। चीन का दावा है कि बीबीसी अनुचित और असत्य पत्रकारिता कर रहा है। हाल के महीने में चीन ने बीबीसी की कोरोना वायरस महामारी और शिनजियांग में वीगर मुसलमानों के शोषण पर रिपोर्ट की आलोचना की है। एक बयान में ब्रिटेन के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि चीन में इंटरनेट और मीडिया पर सबसे सख्त पाबंदी लागू किया गया है। बयान में कहा गया है कि चीन का ये फैसला दुनिया के सामने उसकी ही साख कम करेगा। बीते सप्ताह ब्रिटेन के मीडिया नियामक ऑफकॉम ने चीन के सरकारी नियंत्रण वाले चैनल सी जी टी एन का एक प्रसारण लाइसेंस निलंबित कर दिया था। वहीं बीबीसी के एशिया एडिटर का कहना है कि चीन में बीबीसी वर्ल्ड सर्विस टीवी के प्रतिबंधित किए जाने का बहुत ज़्यादा असर नहीं होगा, क्योंकि चीन में ये चैनल अधिकतर लोगों के लिए पहले से ही उपलब्ध नहीं था। बीबीसी की तरफ से जारी बयान में कहा गया है, हमें खेद है कि चीन के प्रशासन ने ये कदम उठाया है। बीबीसी दुनिया के सबसे विश्वसनीय अंतर्राष्ट्रीय समाचार प्रकाशकों में से एक है और दुनिया भर से पूरी निष्पक्षता से बिना डर या पक्षपात की कहानियां रिपोर्ट करता है। यानी अब चीन जो है बीबीसी न्यूज़ के किसी भी प्रसारण को चीनी लोग नहीं दे, देख पाएंगे, क्योंकि वहां की सरकार ने बीबीसी के खिलाफ बड़ा कदम उठाते हुए इसे प्रतिबंधित कर दिया है। आपको बता दें कि बीबीसी ने शिनजियांग प्रांत में वीगर मुसलमानों के खिलाफ हो रहे अत्याचार को बेहद बेहद बेहतरीन तरीके से एक कहानी के तौर पर पेश किया था, जिससे पूरी दुनिया में ये सोचने पर मजबूर हो गए पूरी दुनिया कि आखिर चीन के अंदर मुसलमानों के साथ इतना गलत रवैया क्यों अख्तियार किया जाता है, और लगातार चीन पर सवाल खड़े किए जा रहे थे। इसी बात से नाराज चीन ने एक बार फिर से बीबीसी पर कार्रवाई कर दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, खबरें अभी तक।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.